हाई फ्रेंड्स आज मैं आपको बता रहा हूं इस वीडियो में कि कॉईल क्या होती है किस तरीकिसे इसकी चेकिंग होती है कॉईल का कहां यूज कर सकते हैं तो यहाँ पर मेरे हाथ में एक छोटी सी कॉईल है शायद आपको दीख रही होगी यह देखिए इस कॉईल में यहाँ पर तिन कॉईल है है वन टो ठी इसकी सिंपल टैस्टिंग होती है वही आरवन वाली जो रिजिस्टर टाइप की टेस्टिंग है इसमें हमें कुछ नहीं करना यहां पर आप देख रहे होंगे यहां पर एक white color का wire है वो इस black color की रिंग के उपर लेपेटा गया है एक यह yellow color का wire है वो यहां पर और यह red color का wire है यह तीन अलग-अलग coils है इसकी testing में वही है आपका continuity आएगी यानि कि अगर हमारी coil ठीक है तो यह पूरा deflection देगी यह जईए यह पूरा deflection दिया है इस नय इसी तरीके से इसवाली कॉल को हम चेक कर सकते हैं यह भी पूरा deflection देगी yellow वाली उलगिए इसी तरीके से red color की है इसको भी हम चेक कर लें यह सारी कोईल हमारा फॉल डिफ्लेक्शन दे रही है ठीक है यही चीज हमारी जो कोईल है एक छोटा सा वायर भी हो सकता है और यही चुकि आप देख रहे हैं इसमें कुछ कलर की इंसुलेशन लगी हुई है जिसे के यह वायर आपस में शॉड हो जाये और सेम इसी तरीके से आपको यहां दीख रहा है कि एक तरफ हम प्राइमरी मान सकते हैं और एक तरफ हम सेकंड़ी मान सकते हैं लेकि यहां पर यह भी magnetic field generate करेगा लेकिन चुक्कि इसके पर insulation लगवा है तो ये थोड़ा कम quantity में करेगा तो यहाँ पर मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि transformer की ही तरह यहाँ पर इस coil को use कर सकते हैं और एक छोटी सी coil के wire में जो यहाँ पर आपको दीख रहा है इतना छोटा सा wire है इसमें आदा ओम तक का resistance हो सकता है क्योंकि एक छोटा wire में इतना resistance पैदा करने की चमता होती है क्योंकि हमारे पास एक ओम का register मिल जाता है कहीं पर ही हमें अगर माली यह जोगार लगानी है तो हम छोटे wire को इस तरीके से मोड कर उसमें resistance पैदा कर सकते हैं और हम उसको यूज कर सकते हैं अगर हमारे पास कोई register इमर्जेंसी में हमें नहीं मिल पा रहा है तो transformer की दो basic requirement है वो हमारी कॉइल ही है जो दो primary side और secondary side में अलग-अलग कॉइस लगाई जाती है उसी से हमारी बिना touching के primary side से secondary side में हमारी current transfer हो जाती है और हम secondary side में उस current को use कर लेते हैं तो friends अगर आपको इसमें कोई सवाल पूछना है तो आप हमें comment कर सकते हैं हमारी channel को like कीजिए share कीजिए Thank you